बनाने वाली हूँ बिल्कुल बनारसी स्टाइल में लस्सी। यहाँ पे दही को मैं अच्छी तरह से घोट ली हूँ, छाछ जैसा बना ली हूँ, झाग आ गया। उसके बाद इसमें हम डालेंगे चीनी। चीनी डाल के तब तक हमें हिलाना है जब तक कि चीनी गल जाए। और ये बनारसी स्टाइल में है, मैं इसको बना रही थी तो बेटा बोला, मेरा मम्मा पहनवा, पहलवान लस्सी बना रही हो, मुझे हँसी आ गई। बनारस की दुकानों पे जब भी हम लस्सी पीते हैं तो दिमाग में एक ख्याल आता है कि ओरिजिनल शॉप पे हम पी रहे हैं या डुप्लीकेट। तो सारे तो वही लिख रखे होते हैं, पहलवान की लस्सी, पहलवान की लस्सी। फ़र्स्ट टाइम मेरे ख्याल से पहली शॉप उनकी खुली हुई थी, एक सरदार ने खोला था वहाँ पे लंका पे जाकर 1950 में। उसके बाद जब भाइयों में बंटवारा हुआ तो दूसरा शॉप खुला अस्सी घाट पे। उसके बाद सारे परिवार बढ़ता गया, इधर उधर से पहलवान की ही लस्सी दिखने लग गई उसमें, और बाकी अलग से भी होंगे लोग तो पता नहीं, सारे तो वही लिख रखते हैं और पूछने पे बोलते हैं कि हम लोग परिवार वाले ही हैं। इसमें बर्फ़ डालना है जब चीनी गल जाए तब। उसके बाद वहाँ पे घुच्चड़ में देते हैं, कुछ कटोरा टाइप का घुच्चड़ आता है चौड़ा मुँह वाला, पर हमारे पास ऐसा कुछ नहीं है तो मैं, मेरे पास एक कुल्हड़ पड़ा था उसमें डाल रही हूँ। बाकी ये जो पीतल वाली गिलास आती है लस्सी वगैरह पीने वाली, जो हम होली वगैरह पे यूज़ करते हैं, उसको इस तरीके से हमें डाल लेना। उसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी दही। लस्सी तो भर ली हूँ, दही थोड़ी सी डालनी है। और दही के बाद आ, मलाई वाली दही है ये, तो यही है, इसमें छाछ, दही, मलाई, रबड़ी सबका यूज़ होता है, सिर्फ चीनी और लस्सी ही नहीं रहता है, तभी वो बहुत अच्छी लगती है, टेस्टी लगती है। अगर इस तरीके से हम बना लेते हैं तो मार्केट की लस्सी तो एकदम, यहाँ पे डालेंगे एक एक दो चम्मच मलाई। हालांकि दुकानों पे इतना भर भर के नहीं देते हैं, घर पे चीज़ें हम बनाते हैं तो अपने मन मुताबिक थोड़ी सी कम ज़्यादा चीज़ें डाल सकते हैं और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। गर्मियों ने दस्तक दे दिया है, गर्मियों की शुरुआत हो गई है, तो इस तरह से हम घर पे लस्सी वगैरह बना के जूस पी सकते हैं। और इसमें डालनी है थोड़ी सी मलाई। मलाई डालने के बाद एक से दो चम्मच जितना जिस हिसाब से लगे। उसके बाद इसमें डालना है ख़ास यही रबड़ी। रबड़ी में मैं बादाम पिस्ता वगैरह पीस के जब आधे टाइम ही डाल दी थी, जब पका रही थी तभी। और यही खासियत है वहाँ की लस्सी की, इसमें लस्सी में दही, मलाई, रबड़ी सब जाता है एक ही साथ, तो पीने लायक नहीं रहा जाता। ये ये नहीं बोल सकती कि इसको, इस लस्सी को पी ले, वो चम्मच से उठा उठा के खाने लायक होता है। ये सब सारी चीज़ें एकदम गाढ़ी गाढ़ी सी गई होती हैं। हालांकि कोई कंफ्यूज भी रहता है कि इतना मलाई वगैरह कैसे डाल सकते हैं, तो बोलते हैं हमारा दुकान जो है चेक करा गया है, लेबोरेटरी में चेक हुआ है, चेक इन हुआ है, कोई मिलावट वगैरह हम नहीं देते हैं, पर उनकी बातें वो जाने। पर इस तरह से अगर हम सच में गर्मियों में लस्सी बना के अगर पी सकते हैं, घर में किसी मेहमान वगैरह को दे सकते हैं, बच्चों को दें या खुद भी पिएँ, तो बाहर का लस्सी पीना एकदम भूल जाएंगे। बाहर का किसी भी प्रकार का अच्छा से अच्छा जूस हो, लस्सी हो, एकदम जचेगा ही नहीं। तो इस गर्मी ये वाले ट्रिक अपना के और ये वाला लस्सी बना के ज़रूर पिए। बिल्कुल <laughs> पहलवान लस्सी, वेदांत ने, हमारे बेटे ने नाम दिया है पहलवान की लस्सी माँ बनाई हो, तो वैसी तो नहीं है, शॉप पे भी वो बहुत जितने एक लाइन से आप जाइए देखिए वहाँ पे तो एक लाइन से सारे वही लिखे होते हैं। जितने भी लस्सी बेचने वाले होंगे पहलवान की लस्सी, पहलवान मैं भी कंफ्यूज थी वहाँ पे कि हम जिस शॉप पे पीते हैं क्या वही ओरिजिनल है वाले हैं, तो पता नहीं सारे नाम से खोल रखे हैं, पर वैसी लस्सी सेम है। उनको बनाते हुए देखी थी इस तरह से, घर में बना के तैयार करी हूँ। बहुत ही टेस्टी लस्सी हमारी बन के तैयार होती है। तो इस घर में ज़रूर बनाइए ये वाली लस्सी, रबड़ी वाली।